नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका आप ही के अपने YouTube channel MRUDHAR ClASSES पर। दोस्तों, D.EL.ED यानी कि BSTC के आवेदन फॉर्म अभी तक स्टार्ट नहीं हुए हैं, काफ़ी समय हो गया है। पीटीटी का एग्ज़ाम भी हो गया है, लेकिन BSTC के लिए अभी तक आवेदन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। तो आवेदन फॉर्म कब स्टार्ट होंगे और इनके exam kab करवाए जाएंगे, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली। तो इस वीडियो के अंत तक जुड़े रहना ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। तो ये न्यूज़ देख सकते हैं आप मित्रों, यहाँ पे यहाँ पे एकेडमिक सेशन पिछले दो सालों से परीक्षा में देरी से D.EL.ED के सेशन पर असर आ रहा है और इस साल भी अगस्त में हो पाएगी प्री D.EL.ED परीक्षा। आपका फॉर्म फिलिंग है दस दिन बाद में शुरू हो जाएगा। मतलब कि आज आपके सात तारीख है तो अगली सात, सात तारीख से स्टार्ट हो जाएंगे लगभग, या पंद्रह तारीख मान सकते हैं कि पंद्रह तारीख के बाद में आपके फॉर्म फिलिंग होना शुरू हो जाएंगे पंद्रह जुलाई के बाद में। इससे पहले भी हो सकते हैं, लेकिन पंद्रह तारीख ये बता रहे हैं। इस साल भी प्री D.EL.ED अगस्त में होती नज़र नहीं आ रही है। फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया ही दस दिन बाद शुरू हो सकती है। ऐसे में छात्रों को आवेदन भरने व अन्य पत्रिकाओं के लिए कम से कम पंद्रह से बीस दिन का समय देना होगा। इसके बाद परीक्षा की तारीख तय हो जाएगी, यानी पूरा जुलाई इसमें ही बीत जाएगा। ऐसे में इस साल भी परीक्षा अगस्त में होने की संभावना है। प्रारंभिक शिक्षा में अध्यापक बनने के लिए आवश्यक द्विवर्षीय अध्यापक शिक्षा पाठ्यक्रम D.EL.ED जरूरी है। बारहवीं पास आउट अभ्यर्थी प्री D.EL.ED के लिए पात्र हैं। राजस्थान बोर्ड के बारहवीं के सभी विषयों का परिणाम आ चुका है। वहीं सीबीएसई बारहवीं का परिणाम पंद्रह जुलाई तक आने की उम्मीद है। आमतौर पर प्री D.EL.ED की परीक्षा मई में आयोजित की जाती है, लेकिन कोरोना के चलते पिछले दो साल से परीक्षा देरी से हो रही है। पिछले साल प्री D.EL.ED की परीक्षा इकतीस अगस्त को आयोजित की गई थी। इसके कारण D.EL.ED का सेशन लेट हुआ। हालांकि कोरोना के बाद स्थिति सामान्य हो चुकी थी, लेकिन अभी तक संयोजक शिक्षा विभाग परीक्षाएं राजस्थान बीकानेर ने इस परीक्षा का शेड्यूल ही जारी नहीं किया। आवेदन प्रक्रिया पूरी होने के बाद परीक्षा विभाग प्री D.EL.ED ने तिथि तय की करेगा। अब तिथि तय नहीं की गई, लेकिन अगस्त के बाद में स्टार्ट करने की संभावना बताई जा रही है अगस्त माह में। एग्जाम के स्कोर के आधार पर तय होगी मेरिट, ये सभी को पता ही रहता है मित्रों। प्री D.EL.ED में सफल होने वाले अभ्यर्थियों को मेरिट के आधार पर दो वर्षीय शिक्षक प्रशिक्षण पाठ्यक्रम में प्रवेश दिया जाएगा। ये मेरिट प्री D.EL.ED में आए अंकों के आधार पर की जाएगी। अधिक अंक वाले को उनकी पसंद का कॉलेज मिलने की संभावना रहती है। तीन सौ बासठ इंस्टीट्यूट की चौबीस हज़ार चार सौ बीस सीटों पर प्रवेश के लिए परीक्षा रहेगी। तो चौबीस हज़ार चार सौ बीस सीटों के लिए परीक्षा हो रही है। राज्य में तीन सौ बासठ टीचर शैक्षणिक संस्थानों और चार हज़ार चार सौ बीस सीटें हैं। प्री D.EL.ED परीक्षा के आधार पर सेलेक्ट होने वाले छात्र छात्राओं का एडमिशन इन संस्थाओं में होगा। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन दो साल का है और कोर्स करने के बाद छात्र तृतीय श्रेणी भर्ती परीक्षा में लेवल वन में शामिल होने के पात्र हो जाएँगे। अभी प्री D.EL.ED परीक्षा की तैयारी चल रही है, जल्दी आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। इसके बाद परीक्षा का आयोजन किया जाएगा, परिणाम भी जल्दी जारी करने की कोशिश रहेगी। ये कहा है पालाराम मेवता, जो कि पंजीकृत परीक्षा विभाग है राजस्थान बीकानेर की तरफ से स्टेटमेंट आया है। तो आपकी जल्दी परीक्षा करवाई जाएगी, दस दिनों के बाद में फॉर्म स्टार्ट हो जाएँगे, तो कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो थोड़ा सा सब सत्र पे प्रभावित पड़ा है, अगर आपका पीटीटी का पेपर सही नहीं गया है तो आपके लिए दूसरा ऑप्शन है BSTC. BSTC में आप अच्छा कर सकते हैं, अभी से तैयारी कर लीजिए। आपके साथ पास में एक दो महीने का अभी तक समय है, तो इस समय के अंदर आप तैयारी कर सकते हैं। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।